आपके पास अपने सपनों को हकीकत देने का समय केवल आज का ही है। कौन जाने कल आपके पास समय हो या ना हो। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 25 अगस्त और देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी। वीडियो को लास्ट में क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स देना है। इस वीडियो की PDF फाइल के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो उस Unacademy का लर्निंग में प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें online study point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे बनाए गए वीडियोस को, करेन्ट अफेयर्स की बहुत सारे वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं। साथ ही बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह करेन्ट अफेयर्स वीडियो मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। पहला क्वेश्चन है कि नीति आयोग ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में सतत विकास पर कितने विषय पर रिपोर्ट जारी की है? दोस्तों नीति आयोग ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में सतत विकास पर पांच विषयों पर रिपोर्ट जारी की, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें नीति आयोग ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में सतत विकास पर पांच विषयगत रिपोर्ट जारी की है। और आपको बता दें कि इसे नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार और जो सीईओ हैं यानी chief executive officer Amitabh Kant और सदस्य जो हैं डॉक्टर वी के सारस्वत ने द्वारा ही नई दिल्ली में इसे जारी किया गया है। वे पांच विषयगत रिपोर्ट कौन कौन से आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। पहला है जल सुरक्षा, सतत पर्यटन, खेती का स्थानांतरण, हिमालय में कौशल और उद्यमिता लैंडस्केप को सुदृढ़ करने के लिए हिमालय में स्प्रिंग का पुनरुद्धार शामिल है। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार हिमालयी पर्यटन वार्षिक रूप से 6.8% बढ़ रहा है, जिससे ठोस अपशिष्ट, पानी, यातायात, जैव सांस्कृतिक विविधता की हानि हो रही है। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है नीति का, तो नीति नीति का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. क्या full form? National institution for transforming India. NITI Aayog के जो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, SSC, RAILWAY और सभी एग्जाम में, तो आपको याद रखना नीति आयोग के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं डॉक्टर राजीव कुमार। और बात करें सीईओ की तो वो है डॉक्टर अमिताभ कांत। ठीक है, अमिताभ कांत जो है वर्तमान में सीईओ हैं और जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं नीति आयोग के पदेन अध्यक्ष होते हैं, यानी वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी हैं। आपको बता दें दोस्तों कि एक जनवरी 2015 को जो तो योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की गई थी। और बता दें कि नीति आयोग की जो मुख्य भूमिका है राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व के विभिन्न नीतिगत मुद्दों पर केंद्र तथा राज्य सरकारों को जरूरी रणनीतिक तथा तकनीकी परामर्श देने की है। ठीक है, इसके अलावा आपको यहाँ पे बता दें कि नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे दोस्तों वो थे अरविंद पनगड़िया और वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार। तो पहले भी याद रखना है, पहला भी कई बार एग्जाम में पूछा था कि नीति आयोग के वर्तमान पहले उपाध्यक्ष कौन थे, तो वो थे अरविंद पनगड़िया और वर्तमान है राजीव कुमार। इसके अलावा आपको बता दें दोस्तों कि नीति आयोग का जो उद्देश्य है, उद्देश्य है सशक्त राज्य से सशक्त राष्ट्र का निर्माण, सहकारी संघवाद को समृद्ध करना। और नीति आयोग की अध्यक्षता प्रधानमंत्री करते हैं, आपको पहले बता चुका हूँ।
और नीति आयोग के जो उपाध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत का प्रधानमंत्री नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति करता है। ठीक है, तो ये सारे फैक्ट आप याद रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा मैं आपको आज कुछ बहुत महत्वपूर्ण नियुक्तियां बता रहा हूं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, करेंट अफेयर्स से रिलेटेड है। जो वर्तमान में रक्षा सचिव हैं भारत के वो संजय मित्रा। एक्चुअली ये मैं रिवीजन करने के हिसाब से बता रहा हूँ ताकि आपका रिवीजन हो जाए, तो ध्यान से सुनिएगा, साथ में नोट कर लीजिए। वर्तमान में रक्षा सचिव है भारत के वो संजय मित्रा, और इसके अलावा डीआरडीओ के जो भी प्रमुख है वो भी संजय मित्रा का प्रभार मिला हुआ है। और वर्तमान में पीएम के जो मुख्य सचिव हैं वो नृपेंद्र मिश्रा जी हैं। प्राइम मिनिस्टर के जो मुख्य सचिव हैं वो नृपेंद्र मिश्रा। और वर्तमान में भारत के जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं वो है अजीत डोभाल जी। कौन है? अजीत कुमार डोभाल जी वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। वर्तमान में भारत के गृह सचिव कौन है? वो है राजीव गौबा। गृह सचिव कौन है? राजीव गौबा। और कैबिनेट सचिव है प्रदीप कुमार सिन्हा। वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव कौन है? प्रदीप कुमार सिन्हा जी हैं। और बात करें विदेश सचिव की तो वर्तमान में विदेश सचिव हैं विजय केशव गोखले जी। कौन है विदेश सचिव वर्तमान में? विजय, विजय केशव गोखले। और वर्तमान में रक्षा मंत्री हैं वो है निर-, निर्मला सीतारमन। और भारत के पहले रक्षा मंत्री थे बलदेव सिंह। ठीक है, बलदेव सिंह भारत के पहले रक्षा मंत्री थे। तो नीति आयोग ने भारतीय हिमालयी क्षेत्र में सतत विकास पर कितने विषय पर रिपोर्ट जारी की है? तो पांच विषयगत रिपोर्ट जारी किए हैं। कौन कौन से? जल सुरक्षा, सतत पर्यटन, खेती का स्थानांतरण, हिमालय में कौशल और उद्यमिता, लैंडस्केप को सुदृढ़ करने के लिए हिमालय में स्प्रिंग का पुनरुद्धार शामिल है। तो ये सारे फैक्ट आप याद रखिएगा, साथ ही रिवीजन जरूर करिएगा। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर करता हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों। और आप डेली मॉर्निंग में इसी तरह पंद्रह मिनट का टाइम निकाल कर करेंट अफेयर्स की वीडियोस हमारे चैनल पर जरूर देखा करें, online study point सर्च करके, ताकि आपको करेंट अफेयर्स के साथ साथ जो तो जीके वाला पोर्शन, स्टैटिक जीके का पोर्शन पूरा कंप्लीट हो जाए। और यदि आप डेली देखेंगे तो आपको जरूर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑस्ट्रेलिया के भी नए प्रधानमंत्री बने हैं। इसका राइट आंसर है दोस्तों option B, treasurer Scott Morrison. देखिए दोस्तों को बता दें, ट्रेजरर स्कॉट मॉरिसन को पूर्व गृह मंत्री पीटर डटन के खिलाफ 45 और 40 के आंतरिक वोट से जीतने के बाद ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री चुना गया है। किसको चुना गया? ट्रेजरर स्कॉट मॉरिसन को। इसके अलावा दोस्तों मॉरिसन जो है मैलकम टर्नबुल के बाद पीएम के रूप में कार्य प्रभारी होंगे। और आपको बता दें टर्नबुल पार्टी के सांसदों को बहुमत का समर्थन खो देने के बाद चुनाव आयोजित किए गए थे। तो ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं ट्रेजरर स्कॉट मॉरिसन। इससे पहले थे मैलकम टर्नबुल, ठीक है, इससे पहले थे मैलकम टर्नबुल। ऑस्ट्रेलिया के बारे में बहुत सारे फैक्ट आपको बता देता हूँ जो एग्जाम पूछा है। तो उससे पहले आपको बता जुआन मैनुअल संटोस जो है तो कोलंबिया के वर्तमान प्रेसिडेंट, इनकी हा-, अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है। तो कोलंबिया का वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? जुआन मैनुअल संटोस, ठीक है, सेंटोस।
और ऑस्ट्रेलिया के बारे में आपको बता देता हूँ दोस्तों, एग्जाम में पूछा जाता है। ऑस्ट्रेलिया आपको बता दें कि सबसे छोटा महाद्वीप है जो दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है और मकर रेखा जो है तो इसके मध्य से गुजरती है। पूछा जाता है कि सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा, वो ऑस्ट्रेलिया, और इसे द्वीपीय महाद्वीप भी कहा जाता है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ऑस्ट्रेलिया की खोज किसने की थी? तो ऑस्ट्रेलिया की खोज की दोस्तों एबेल तस्मान और कप्तान कुक ने। कब कौन किया था? एबेल तस्मान और कप्तान कुक में। और आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया द्वीप जो है तो ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टॉरेस जल संधि है। क्वेश्चन बनता है टॉरेस जल संधि किन दो देशों के बीच है? तो ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के बीच टॉरेस जल संधि है। आपको बता दें दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया की जो प्रमुख पर्वत श्रृंखला है वो है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज। ठीक है, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज इसकी प्रमुख पर्वत श्रृंखला है। और इसका जो सर्वोच्च शिखर है वो है कोई कोइस्कू। ठीक है, कोइस्कू इसका सर्वोच्च शिखर है। और आपको बता दें क्वेश्चन पूछा जाता है काल गुरली और कूलगार्डी ये किसकी प्रसिद्ध खाने? तो सोने के प्रसिद्ध खाने जो कि ऑस्ट्रेलिया में स्थित है। ठीक है, काल गुरली और कूलगार्डी ऑस्ट्रेलिया में सोने की विश्वविख्यात खाने हैं। ठीक है, यहाँ पे बता दें दोस्तों कि ऑस्ट्रेलिया इस महाद्वीप का जो प्रमुख मरुस्थल है वो गिब्सन और विक्टोरिया। गिब्सन और विक्टोरिया मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो इस महाद्वीप के प्रमुख मरुस्थल ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के। ठीक है दोस्तों, तो ऑस्ट्रेलिया से आपको इतनी सारी जानकारी मिल जाती है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें राजधानी क्या है, वो है कैनबरा, और मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। करेंसी क्या है? ऑस्ट्रेलियन डॉलर, और कैपिटल है कैनबरा। तो ऑस्ट्रेलिया के नए प्राइम मिनिस्टर कौन बन गए हैं? ये बन गए हैं treasurer Scott Morrison. Malcolm Turnbull इससे पहले तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर किया करिए हौसला बढ़ाने के लिए। एक लाइक करने में दोस्तों आप में मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसी डेली वीडियोस बनाने के लिए। और टारगेट रखते हैं आज ग्यारह हज़ार लाइक्स का, आई होप आप लोग पूरा करेंगे। और इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि मदद हो सके उन दोस्तों की भी। ठीक है, प्लीज़ शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया गेम्स 2018 में भारतीय नौकायन टीम ने कौन सा पदक जीता है? दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एशियन गेम्स 2018 में भारतीय नौकायन टीम ने जो है तो गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, स्वर्ण पदक। देखिए दोस्तों, भारतीय नौकायन टीम ने इंडोनेशिया में चल रहे जो एशियाई खेलों में पुरुषों की क्वाड्रपल स्कल्स स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। और आपको बता दें कि भारतीय नौकायन टीम में जो है तो सावर सिंह, दत्तू भोकानल, ओम प्रकाश और सुमित सिंह शामिल थे। कौन कौन से? सावर सिंह, दत्तू भोकानल, ओम प्रकाश और सुमित सिंह शामिल थे। आपको बता दें कि नौकायन में भारत का पहला स्वर्ण पदक था और इंडोनेशिया ने रजत पदक, जबकि थाईलैंड ने इसमें कांस्य पदक जीता है। ठीक है, इंडोनेशिया ने इसमें रजत पदक जीता है, जबकि थाईलैंड ने इसमें कांस्य पदक जीता है। तो एशियन गेम्स दो अठारह में भारतीय नौकायन टीम के ने कौन सा पदक जीता है? तो ये जीता है स्वर्ण पदक। दोस्तों आपको बता दें यहाँ पे कि एशियन गेम से रिलेटेड एशियाई खेलों में तो जो है दोस्तों राही सरनोबत ने गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर बन गई हैं। ठीक है, और आपको बता दें कि इन्होंने 25 मीटर स्पर्धा में जीती है इन्होंने। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्होंने जो तो राही सरनोबत ने एशियाई खेलों में गोल्ड जीतने वाली पहली महिला भारतीय शूटर बन गई हैं और 25 मीटर स्पर्धा में याद रखिएगा।
और यहाँ पे दोस्तों एक बात और आपको बता दें, एशियन गेम्स से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला पहलवान कौन बन गई है? बन गई विनेश फोगट। विनेश फोगट एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली महिला पहलवान बन गई है। और उन्होंने जो तो कुश्ती में 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में इन्होंने जापान की युकी आयरी को हराया है। यहाँ पे आपको ये भी याद रखना है कि 50 किलो वर्ग के फ्री स्टाइल में साथ ही जापान के युकी आयरी को हराया है इन्होंने। तो वह एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान है। और भारत के लिए पहला पदक किसने जीता है एशियन गेम्स में? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये जीता है पहलवान बजरंग पूनिया ने। ठीक है, भारत के लिए पहला गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो ये जीता है पहलवान बजरंग पूनिया ने। इन्होंने 65 फ्री स्टाइल वर्ग में, पुरुषों के फ्री स्टाइल वर्ग में 65 किलोग्राम वर्ग के फाइनल में जो तो इन्होंने जापान के दाइची ताकातानी को हराकर इन्होंने पहला स्वर्ण पदक, पहला गोल्ड मेडल भारत के लिए जीता है। तो एशियन गेम्स दो अठारह में भारतीय नौकायन टीम ने कौन सा पदक जीता है? तो जीता है गोल्ड मेडल। दोस्तों एशियन गेम्स से रिलेटेड मैं आपको कई बार बता चुका हूं, लेकिन आपको बता दूं फिर से कि एशियन गेम की शुरुआत हुई थी चार मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को नई दिल्ली में इसकी शुरुआत हुई थी। और अगला एशियन गेम्स होगा चीन के हांगझू में, जो 2022 का एशियन गेम्स होगा वो होगा चीन के हांगझू शहर में। और अभी का चल रहा है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता और पोलेम बैंक शहर में। और बता दें कि इसका शुभंकर है एशियन गेम दो अठारह का भिन्न भिन्न काका और अतुंग, अतुंग भिन्न भिन्न और काका, ये तीनों शुभंकर हैं एशियन गेम्स के। ठीक है, तो ये आप शुभंकर भी याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एशियाई खेल दो अठारह में पुरुष युगल टेनिस स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? दोस्तों एशियन गेम्स दो अठारह में पुरुष युगल टेनिस स्पर्धा का स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो ये जीता है दोस्तों रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने। ठीक है, रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने। देखिए दोस्तों इंडोनेशिया के पोलेमबैंग में एशिया खेलों में अपना पहला पुरुषों का टेनिस युगल स्वर्ण पदक जीता है। बोपन्ना और शरण ने कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर बुबलिक और डेनिस येवसेव को हराया है। किसको हराया इन्होंने? कजाकिस्तान के अलेक्जेंडर बुबलिक और डेनिस एवसेवे को हराया है। आपको बता दें कि भारत ने खेल में चार बार पुरुषों के युगल में स्वर्ण पदक जीता है। ठीक है, आपको बता दें कि आखिरी स्वर्ण विजेता जोड़ी जो थी 2010 में गुआंजो संस्करण में सोमदेव देवबर्मन और सनम सिंह हैं। ठीक है, तो एशियन गेम्स दो अठारह में पुरुष युगल टेनिस स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता है? ये रोहन बोपन्ना और दिविज शरण ने। तो ये आप याद रखिएगा। एशियन गेम्स से रिलेटेड मैं आपको पहले भी बहुत सारे फैक्ट बता चुका हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस की रिपोर्ट के अनुसार 2019 में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने परसेंट वृद्धि होने की अनुमान जो है तो लगाया गया है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी 7.5 परसेंट। देखिए दोस्तों मूडीज इन्वेस्टर सर्विस के अनुसार 2018 और 19 में भारतीय अर्थव्यवस्था में 7.5 परसेंट की वृद्धि होने की उम्मीद है, क्योंकि यह तेल की बाहरी कीमतों के मुकाबले बाहरी दबावों के लिए काफ़ी हद तक लचीला है। ठीक है, इसके अलावा आपको बता दें कि 2018-19 के लिए अपने ग्लोबल मैक्रो आउटलुक में मूडी ने कहा है कि पिछले कुछ महीने में ऊर्जा की कीमतों में बढ़ोतरी से अस्थायी रूप से रूप से जो तो मुद्रास्फीति बढ़ेगी, लेकिन विकास की कहानी बरकरार रहेगी। ठीक है, तो मूडीज इन्वेस्टर समिट की रिपोर्ट के अनुसार 2018-19 में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने परसेंट की वृद्धि होने की उम्मीद है? तो ये है 7.5 परसेंट। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, माउंटेन इकॉस साहित्य उत्सव की शुरुआत कहाँ हुई है? दोस्तों माउंटेन इकॉस साहित्य की शुरुआत जो है तो कहाँ हो गई है? ये हो गई है कहाँ पे? भूटान में, ठीक है। भूटान की राजधानी थिम्पू में हो गई है, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें भूटान में माउंटेन इको साहित्य उत्सव के नौवें सत्र की शुरुआत थिम्पू में हुई है और यह उत्सव भारत भूटान फाउंडेशन और भारत की अग्रणी साहित्यिक एजेंसी स्याही की पहल है, स्याही की पहल है, ठीक है। आपको बता दें 2018 के उत्सव के दौरान भारत और भूटान के बीच औपचारिक राजनयिक संबंधों के 50 वर्षों का जश्न मनाया जाएगा, ठीक है। तो माउंटेन इकोस साहित्य उत्सव की शुरुआत कहाँ हुई है? ये हुई है भूटान की राजधानी थिम्फू में, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कल का कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला शूटर कौन बन गई है? तो इसका राइट आंसर था दोस्तों राही सरनोबत, यानी ऑप्शन सी राइट था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, लगभग सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का क्वेश्चन है, चौथा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित होगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं। और दोस्तों प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा और जितनी भी जानकारी आपको पता है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मैं आपको बोलता हूँ लिखने से आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। तो आप कमेंट बॉक्स में जो है तो सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट बिम्स्टेक से रिलेटेड पूरी फैक्ट कब हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसका पहला शिखर सम्मेलन कब हुआ था, अगला कहाँ पे होगा, जो मैं जितने भी फैक्ट बताया हूँ आप ज़रूर लिखा करिए ताकि आपको चीज़ें कंठस्थ हो जाएँ। तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। साथ ही साथ यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe जरूर कर लें। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, एक लाइक कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को प्लीज़ शेयर जरूर करिएगा। और दोस्तों अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, वंदे मातरम।